आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल gk classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं आरएएस 2023 से जुड़ी हुई एक सनसनीखेज न्यूज। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, सनसनीखेज मैसेज दावा, विज्ञापन से पहले ही बता दिया था कि आरएएस 2023 प्री और मेंस परीक्षा कब कब होगी। आरपीएससी की गोपनीयता पर फिर उठे सवाल, आयोग ने इसे फर्जी बताया। तो दोस्तों ये न्यूज आज के दैनिक भास्कर के अंदर प्रकाशित हुई है। इसमें ये एक सनसनीखेज जो है खुलासा किया गया है कि किस प्रकार से एक सोशल साइट है ओटीएस पाथ फाइंडर, उसके द्वारा आरएएस मेंस की आरपीएससी के द्वारा डेट डिक्लेयर करने से काफ़ी दिन पहले ही ये बता दिया था कि आरएएस मेंस एग्जाम किस दिन आयोजित की जाएगी। तो ये एक मतलब बहुत बड़ा खुलासा है, एक बहुत बड़ी न्यूज़ है। आरएएस मेंस की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी इस न्यूज़ को सुनकर के हतप्रभ रह सकते हैं। यद्यपि आरपीएससी ने इसको फर्जी बताया है, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया साइट पर ये न्यूज़ काफ़ी पहले से वायरल हो रही थी और इसमें बताया गया था कि आरएएस मेंस जो एग्ज़ाम है वो 27 व 28 जनवरी 2024 को आयोजित की जाएगी। और बाद में जब आरपीएससी के द्वारा इस एग्ज़ाम की डेट डिक्लेयर की गई तो वो डेट सेम यही थी जो सोशल साइट पर ओटीएस पाथ फाइंडर के द्वारा वायरल मैसेज के जरिए बताई जा रही थी। ठीक है, तो ये पूरी न्यूज क्या है वो आप देखिए। आरएएस 2023 को लेकर सोशल साइट पर सात माह पहले के एक वायरल मैसेज ने सनसनी फैला दी है। मैसेज 16 जून 2023 का बताया जा रहा है। इसमें दावा किया गया है कि आरएएस 2023 का विज्ञापन कब जारी होगा, प्री परीक्षा कब होगी और मुख्य परीक्षा कब। मैसेज में जो जो बातें, जो जो तारीखें लिखी हुई हैं, आरपीएससी ने लगभग आरपीएससी ने लगभग उन्हीं तारीखों के आसपास ही विज्ञापन जारी किया, प्री परीक्षा आयोजित की और अब मुख्य परीक्षा कराने जा रही है। आरपीएससी ने इसे फर्जी बताया है। दूसरी ओर परीक्षा दे रहे अनेक अभ्यर्थी इस मैसेज के बाद परीक्षा की गोपनीयता, निष्पक्षता को लेकर के आशंकित हो गए हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक और डमी कैंडिडेट्स पकड़े जाने से प्रदेश भर में सुर्खियां बटोर रही आरपीएससी सोशल साइट पर अचानक वायरल हुए मैसेज से फिर चर्चा में है।
आरपीएससी खुद ही सवाल उठा रही है कि प्रारंभिक परीक्षा से पहले मुख्य परीक्षा की तिथि कैसे घोषित की जा सकती है। ये अभ्यर्थियों को गुमराह करने की साजिश हो सकती है। प्रारंभिक परीक्षा में उत्तर कुंजियों और इसके बाद मुख्य परीक्षा की तिथि आगे बढ़ाने को लेकर करीब एक महीने से आंदोलन चल रहा है। तो ये आप देख सकते हैं, विज्ञापन 28 जून को जारी हुआ, मैसेज 12 दिन पहले का बताया जा रहा। सोशल साइट पर ओटीएस पाथफाइंडर आरएस ग्रुप में एक मैसेज वायरल हुआ है। इसमें दिखाए गए मैसेज की अधिकतर बातें सटीक हैं। 16 जून 2023 के इस मैसेज में बताया गया कि 26 से 30 जून के बीच में आरएस 2023 का भर्ती विज्ञापन जारी हो सकता है। आयोग ने 28 जून को विज्ञापन जारी किया। इसमें दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु, आरएस प्रारंभिक परीक्षा सितंबर अंत या अक्टूबर प्रथम सप्ताह में आयोजित किए जाने की भविष्यवाणी की गई थी। आयोग ने 1 अक्टूबर को ही प्रारंभिक परीक्षा करा ली। हालांकि ये दो मैसेज तो आप समझ सकते हैं कि अनुमान के आधार पर भी बताए जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये कैसे संभव है कि डेट भी पहले ही घोषित कर दी जाए और वो डेट सेम वो ही निकले जो पहले बताई गई है। ये जो है संदेहपूर्ण है। ये आप देखिए, अभ्यर्थियों का तर्क, विज्ञापन से पहले इन्हें कैसे पता चला। देखिए, आरएस मुख्य परीक्षा की तिथि आगे बढ़ाने की मांग को लेकर पिछले एक महीने से संघर्ष कर रहे अभ्यर्थियों के अगुवा प्रिया चौहान, सुनीता लांबा, मनोज भांबू चौधरी, लक्ष्य प्रताप सिंह, रामसा जाट, मनीष प्रजापति, हिमांशु आदि ने कहा कि इस ग्रुप से 3000 लोग जुड़े हुए हैं। इन अभ्यर्थियों का कहना है कि आरपीएससी के विज्ञापन जारी करने से पहले ही जो तीन जानकारी इस ग्रुप में दी गई वे सब सही साबित हो रही हैं। अभ्यर्थियों ने कहा कि 16 जून 2023 को किसी को कुछ पता नहीं था, लेकिन इस सोशल साइट के चैनल पर पहले से ही सब कुछ बता दिया गया था। देखिए, मुख्य परीक्षा 27 व 28 को। इस मैसेज की तीसरी भविष्यवाणी भी एकदम सटीक निकल रही है। तीसरा मुख्य बिंदु, आरएस मुख्य परीक्षा 2023 की तिथि 27 व 28 जनवरी बताई गई थी। यही तिथि आयोग ने मुख्य परीक्षा की घोषित कर रखी है। तो ये बहुत संदेहपूर्ण स्थिति है। इसमें आशंका देखिए, इन अभ्यर्थियों ने आशंका जताई है कि आयोग में बैठे कुछ लोग कुछ अभ्यर्थियों को फायदा पहुंचाना चाहते हैं, तभी तो करीब सात महीने पहले ही उन्हें आरएस मुख्य परीक्षा की तिथि बता दी गई। लेकिन अब इस पूरी प्रोसेस में कुछ सवाल हैं जो जवाब मांग रहे हैं। सवाल नंबर पहला क्या है, भर्ती प्रक्रिया जून 2023 से शुरू हो गई थी, फिर ये मैसेज अचानक कैसे वायरल हुआ? सवाल नंबर दूसरा, प्रीलिम्स मुख्य दोनों परीक्षा की तिथि एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म आने से पहले जून में ही पता चल गई थी।
सवाल नंबर तीसरा, क्या आरपीएससी में कोई और भी बाबूलाल कटारा मौजूद है? और सवाल लास्ट का है, इस तरह से पूर्व में ही जानकारी देने वालों ने भी कोई बड़ी डील की है? तो एसआईटी करे जांच। अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार इस मामले को गंभीरता से ले और एसआईटी से जांच कराए ताकि सच्चाई सामने आ सके और दोषियों पर कार्रवाई हो सके। तो इस पूरे प्रकरण के ऊपर जो आरपीएससी के सचिव हैं रामनिवास मेहता, उनका क्या स्टेटमेंट है वो देखिए। आरएएस 2023 का विज्ञापन 28 जून को जारी किया गया था। मैंने 25 जुलाई को आयोग सचिव का कार्यभार संभाला। मुख्य परीक्षा की तिथि मैंने तैयार की है। इस तिथि को तय करने में ही करीब 10 दिन लगे थे। संभव है कुछ लोग झूठ फैला रहे हों। आरपीएससी ने जून में मुख्य परीक्षा की तिथि तय नहीं की थी। तो भले ही ये सोशल मीडिया साइट पर आरपीएससी के अनुसार झूठ फैलाया जा रहा है, लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि ओटीएस पाथफाइंडर आरएस ग्रुप में जो मैसेज वायरल हुआ था काफ़ी दिनों पहले, उसमें ये बताया गया था कि आरएस मेंस 27 व 28 जनवरी 2024 को आयोजित की जाएगी और आरपीएससी के द्वारा बाद में जब इसका शेड्यूल जारी किया गया तो उसमें सेम वही डेट जो है बताएगी जो पहले सोशल साइट पर वायरल मैसेज के अंदर बताई गई थी। तो ये एक विचारणीय प्रश्न है, इसकी बाकायदा सरकार के द्वारा जांच कराई जानी चाहिए, आरपीएससी के द्वारा जांच कराई जानी चाहिए, ताकि न केवल आरएस मेंस देने वाले अभ्यर्थियों का विश्वास बहाल हो सके, साथ ही साथ में आरपीएससी की जो गोपनीयता पर सवाल प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे हैं वो भी दूर हो सके। ठीक है, तो ये हमारी न्यूज़ कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।